हेलो बच्चों, good morning, good afternoon, good evening. तो कैसे हैं आप लोग? आई होप बढ़िया होंगे, अच्छी पढ़ाई चल रही होगी और अच्छी तैयारी भी चल रही होगी। तो आज का हमारा टॉपिक है, आप देख ही रहे हैं Word Problem. हमने लीनियर इक्वेशन का इंट्रोडक्शन कर लिया, सारे मेथड्स देख डाले, एलिमिनेशन, सब्स्टिट्यूशन एंड क्रॉस सबकी इंडिविजुअल वीडियो भी है और उस पर सारे क्वेश्चंस भी बने हुए हैं। आई होप आपने सारी वीडियोस अच्छे से देखी है अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग और हर टॉपिक को अच्छे से समझा भी होगा। तो आज हम Word Problem स्टार्ट करने वाले लीनियर इक्वेशन का नेक्स्ट टॉपिक है। ये दो तीन वीडियो में कंप्लीट होगा क्योंकि अलग-अलग Word Problem है, अलग-अलग कंडीशन है, सब चीज़ टॉपिक के अकॉर्डिंग चलने वाला है। आज हम सेम एज ये समझ लीजिए कि Word Problem का एक इंट्रोडक्शन वीडियो है। तो हेडिंग आप देख ही रहे हैं Word Problem। तो मैं आपको जैसे हमेशा नाम की एक परिभाषा प्रॉपर वे में समझाता हूँ क्योंकि उस डेफिनेशन में ही उसके सारे कंसेप्ट होते हैं, नाम में ही सब कुछ छुपा हुआ है। ऐसा बोलते हैं लोग कि नाम में कुछ नहीं रखा है, लेकिन ऐसा हर जगह एप्लीकेबल नहीं होता है। यहाँ पे Word Problem बहुत ही इम्पोर्टेंट पॉइंट है। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं अच्छे से, पूरे कंसंट्रेशन के साथ। अपने दिमाग को बिल्कुल स्थिर कर लीजिए और कॉपी पेन लेके तैयार हो जाइए। तो फिर से आपका स्वागत है आपके अपनी क्लासरूम में, जिसका नाम है Vicky's classroom and myself Vivek Vishwakarma. Word Problem start करने के पहले या क्वेश्चन शुरू करने के पहले मैं आप लोगों को कुछ बताना चाहूँगा Word Problem से रिलेटेड, क्योंकि ये पॉइंट आप लोगों को समझना बहुत ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि ये सिर्फ लीनियर इक्वेशन से रिलेटेड है ऐसा नहीं है। आपके बुक में चाहे वो एट्थ हो, नाइन्थ हो, टेंथ हो, चाहे आपके इलेवन ट्वेल्थ हो, आप जब तक के Word Problem के बेसिक कंसेप्ट को नहीं समझेंगे तो आपकी प्रैक्टिस नहीं हो पाएगी और आप आगे बिल्कुल वो एक रट्टू तोता की तरह ही उस सवाल को बनाते जाएंगे। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि Word Problem जो है वो एक लैंग्वेज की तरह आपको उसको यूज़ करना है। जैसे हम इंग्लिश में ग्रामर यूज़ करते हैं या किसी भी लैंग्वेज में हम जो ग्रामर यूज़ करते हैं तो आपको पता है कि क्या चीज़ पहले आती है, फिर क्या चीज़ सेकंड है और क्या चीज़ लास्ट में आती है। फॉर एग्जांपल, जैसे मैं इंग्लिश की बात करूं तो आप सभी को पता है सबसे पहले सब्जेक्ट आता है, फिर वर्ब आता है और फिर आता है लास्ट में ऑब्जेक्ट। शॉर्ट एंड स्वीट लिखा हूँ मैं, subject plus verb plus object. तो यहाँ पे भी आपको इंग्लिश जो वर्ड्स में लिखा है, जैसे ये जो लिखा हुआ है, है ना, ये सारे अल्फ़ाबेट क्या है नीचे और ये सबके सब इंग्लिश में लिखे हुए हैं। वैसे ही मैथ्स की भी कुछ ग्रामर होती है, आपको उसके फॉर्मेट में आगे चलना पड़ता है। तो Word Problem का एक स्टेटमेंट मैं पहले लिख देता हूँ। जैसे ये लाइन याद रखिएगा, रीड इट, solve it. ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है अकॉर्डिंग टू मी। क्यों, क्या, कैसे, मैं सब बता रहा हूँ। थोड़ा सा हो सकता है मैं आपका कुछ समय लूँ, लेकिन ये पॉइंट आप प्लीज़ स्किप ना करें, पूरी वीडियो देखें, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। जैसे रीड it solve it का मतलब क्या है, और मैंने थोड़ी देर पहले एक वर्ड यूज़ किया था कि Word Problem, जैसे कि इंग्लिश है, इंग्लिश की जो ग्रामर होती है वो इस फॉर्मेट में बनती है, वैसे ही Mathematics की भी एक ग्रामर है, उस ग्रामर को आप पकड़ के रखिएगा। जैसे मैं एक स्टेटमेंट लिख रहा हूँ इंग्लिश में, sum of, sum of two number is 20, clear, and their difference is 5, find the number. ये दो लाइन आप ध्यान रखिएगा, एक छोटा सा स्टेटमेंट है। इसी तरीके से आपके क्वेश्चन आएंगे और भी आगे लंबे लंबे स्टेटमेंट होंगे, आपको कैसा क्या करना है सब कुछ समझना है। जैसे मैं यहाँ एंड और जो भी इस टाइप के वर्ड्स आते हैं इंग्लिश में, एंड और, यहाँ पे ये एक इक्वेशन है और ये एक इक्वेशन है, ये ध्यान रखिएगा। अभी से बता रहा हूँ मैथ्स की ग्रामर कैसे होती है वो बता रहा हूँ। एंड और जो भी वर्ड आएंगे मीन्स उसके पहले वाला जो लाइन है वो एक स्टेटमेंट है या एक इक्वेशन है, उसके बाद वाली जो लाइन है वो एक स्टेटमेंट या इक्वेशन है। Is, am, are, was, were, आप जितने भी ऐसे वर्ब सुनते हैं या लिखते हैं इंग्लिश में, यहाँ पे इनको मैंने नाम दिया है इक्वल टू। अभी आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा। अब जब ये लाइन को मैं आपको डिफाइन करूँगा, अभी एक छोटा सा बहुत ही माइनर सा एक एग्जाम्पल है, लेकिन जब बड़े-बड़े सवाल हम बनाएंगे तो आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएगी। आपने कॉमा सुना होगा, फुल स्टॉप सुना होगा, राइट। ये सब भी आपके स्टेटमेंट में इंग्लिश के सेंटेंस में आते हैं। तो यहाँ पे भी फुल स्टॉप मतलब आपको क्वेश्चन यहाँ तक के बनाना है, इसके बाद आप दोबारा पढ़ना शुरू करेंगे और उसको फिर से बनाएंगे। फिर से रिपीट कर रहा हूँ, फुल स्टॉप मतलब इसके पहले तक की जितनी लाइन लिखी हुई है आपको वो पूरा सॉल्व करना है इक्वेशन बनते तक, और उसके बाद आप आगे बढ़ेंगे क्योंकि वो चीज़ फुल स्टॉप हो चुकी है, उसके बाद आपको क्वेश्चन पढ़ना ही नहीं है। कुछ एक्सेप्शनल केस हो सकते हैं जहाँ पे आपको हो सकता है क्वेश्चन पढ़ना पड़े, एक्सेप्शनल, मैं आपको बार-बार रिपीट कर रहा हूँ, लेकिन फुल स्टॉप में आप हमेशा इसके पहले तक सवाल सॉल्व करेंगे और तभी आप आगे पढ़ेंगे। जैसा कि मैंने एक स्टेटमेंट लिख के रखा है अपनी लैंग्वेज में, रीड इट और सॉल्व इट। आपको पढ़ते जाना है और बनाते जाना है। किसका यूज़ करते करते, जैसा मैंने आपको बताया एंड और वर्ड आते हैं, is am are was were, ये सारी चीज़ें इक्वल टू की तरह यूज़ होगी Mathematics में। फुल स्टॉप है तो एक स्टेटमेंट पूरा आप इधर पढ़ेंगे, उस पूरे को सॉल्व करेंगे, जब तक वो पूरा सॉल्व नहीं हो जाता उसके बाद ही आप आगे बनाना शुरू करेंगे। ऐसे कुछ कुछ पॉइंट्स हैं। तो हम इन सवाल को, इस क्वेश्चन को हम देखते हैं कैसे ये इक्वेशन बनता है। अभी लीनियर इक्वेशन का टॉपिक चल रहा है तो हम उसी तरीके से सॉल्व करेंगे। देखिए ध्यान से, sum of two number, right, सामने लिखा हुआ है। अब मैथ्स इसको किस तरीके से पढ़ता है वो आप देखिए, और मैथ्स में कैसा लिखा जाता है वो भी, क्योंकि लैंग्वेज है, समझेंगे बोलेंगे तभी तो लिखेंगे, ठीक। तो आगे बढ़ते हैं। हमारे पास दो नंबर नहीं दिए हुए हैं, तो मैथ्स का एक और हमारे पास हथियार है, let let first number be x, second number be y, क्योंकि लीनियर इक्वेशन में एक्स वाई चलता है, आप कुछ भी ले सकते हैं, इक्वेशन बनना चाहिए। आगे बढ़ते हैं तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन अब कहानी शुरू होती है। तो क्या लिखा है क्वेश्चन में, सम ऑफ टू नंबर। चलिए यहाँ तक के सॉल्व करते हैं। तो x प्लस वाई ये हो गया, इज की जगह पे आपको क्या लगाना है, इक्वल टू, क्या लिखा है इसके बाद ट्वेंटी, आपके सामने है। ये लाइन जो लिखी हुई है आपको क्लियर दिख रहा है किस लैंग्वेज में लिखी है, इंग्लिश में। सम एस यू एम, ये सब आपके इंग्लिश के अल्फ़ाबेट हैं। मैथ्स के अल्फ़ाबेट क्या है आपके, देखिए X Y variable, plus minus equal to, ये सारे उसके अल्फ़ाबेट है या कोडिंग है। तो sum of two number X plus Y is means equal, और ये हो गया ट्वेंटी। क्लियर। नेक्स्ट लाइन मैंने बताया था एंड और के बाद आप शिफ्ट कर दीजिए, पेन आपकी नीचे आ जाना चाहिए। एंड देयर डिफरेंस, उन्हीं का डिफरेंस कितना है, फाइव। आगे लिखा हुआ है फाइंड द नंबर्स। तो भैया ये इक्वेशन आपको क्या दिख रही है, obviously linear equation, A X plus B Y is equal to C सामने है। अब इस पे आप जो चाहे वो मेथड लगा लीजिए, एलिमिनेशन लगाना है एलिमिनेशन लगाइए, सब्स्टिट्यूशन या फिर क्रॉस, जिससे आपकी इच्छा हो, जिससे आपका सवाल जल्दी बने। मेथड्स मैंने जितने भी बताए हैं सबकी सेपरेट वीडियो बनाई है। मेथड आप अच्छे से सीखिए, उस मेथड को समय भी बचाना है और हमें कम समय में ज़्यादा अच्छे मार्क्स भी लाना है, तो वैसे पर्पस को देखते हुए ही आप सवाल पे मेथड अप्लाई करेंगे।
चलिए, मेरे ख्याल से इतना इंट्रोडक्शन आपको अच्छे से क्लियर होगा। अब मेन क्वेश्चन अपन देखते हैं कि बुक में कैसा आता है और उसको अपन कंप्लीटली सॉल्व करेंगे, क्योंकि तो Word Problem है तो आपको हर एक चीज़ लिख लिख के प्रॉपर तरीके से समझानी पड़ेगी, प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, तभी आप जब आपकी प्रैक्टिस अच्छी हो जाएगी तब आप एग्जाम में फिर बिना कुछ सोचे समझे फटाफट आप लिखते चले जाएंगे। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं अपन आज के आर डी शर्मा से। नेक्स्ट एक्सरसाइज आपकी जो भी है देखिएगा, मैं आपको बता दूंगा और उससे अपन Word Problem शुरू करते हैं। तो बच्चों, आज का पहला क्वेश्चन आर डी शर्मा से है आपके 3.6 एक्सरसाइज का। बहुत ही सिंपल, जैसे मैंने अभी आपको एक छोटा सा एग्जांपल दिया था, कुछ वैसा ही एग्जांपल है। चीज़ें इस क्वेश्चन को हम प्रॉपर तरीके से समझाते हुए बताऊंगा और आपको वैसे ही फॉलो करते जाना है अगर मेथड अच्छा लगे तो, राइट। तो चलिए शुरू करते हैं read it solve it concept से। क्या लिखा हुआ है क्वेश्चन देखिए, 5 pen and 6 pencil cost rupees 9। ठीक है, अब देखिए वहाँ पे मैंने इज एम आर सब कुछ बताया था। अब यहाँ पे ये स्टेटमेंट देखिए, यहाँ पे ये एक एंड है, तो मेरे ख्याल से आप लोगों की इंग्लिश तो मेरे से बहुत ही अच्छी होगी। अब इस स्टेटमेंट को अपन पढ़ते हैं। तो यहाँ पे 5 पेन दिया हुआ है और 6 पेंसिल दिया हुआ है, क्लियर, जिसमें हमें पेंसिल और पेन की कॉस्ट नहीं पता है। तो क्वेश्चन हमारा स्टार्ट होता है solve let one pen, one pen cost is rupees आपका हो गया एक्स रुपीज़ और वन पेंसिल कॉस्ट इज आपका Y rupees. Read it solve it से मैं बनाते चल रहा हूँ। तो एक पेन की कॉस्ट मैंने क्या मान ली एक्स रुपीज़ और एक पेंसिल की मैंने कॉस्ट क्या मान ली वाई रुपीज़। जो भी होगा अभी हमको पता चल जाएगा। फिर से पढ़ते हैं, 5 पेन एंड 6 पेंसिल, दोनों को मिला के उनकी जो कॉस्ट है टुगेदर कॉस्ट, तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन 5 पेन, एक पेन की कॉस्ट है भैया 5, देखिए मैं आगे नहीं बढ़ रहा हूँ, अभी वहीं तक के सॉल्व कर रहा हूँ। तो एक पेन की कॉस्ट है एक्स रुपीज़, तो 5 पेन की कॉस्ट हुई five x and 6 pencil, pencil की कॉस्ट एक की है वाई, तो 6 की हो गई ये, ये हो गया 6, अपना five x plus six Y कितना है इक्वल टू 9। तो 5 pen and 6 pencil cost rupees 9, यहाँ तक हो गया। तो ये पहली इक्वेशन आपकी रेडी हो गई, read it solve it and और देखिए ग्रामर के अकॉर्डिंग हर चीज़ यहाँ पे इन दोनों को मिला के बोल रहा है, यहाँ पे ये एक स्टेटमेंट है और ये एंड का मतलब है अब नेक्स्ट बात मैं आपको बता रहा हूँ। तो नेक्स्ट अपन आ जाते हैं, पेन आ जाती है नीचे, 3 पेन एंड 2 पेंसिल कॉस्ट, तो अगेन तो एक पेन की कॉस्ट आपको पता है एक्स, तो तीन की हो गई थ्री एक्स, एंड यहाँ पे एंड मिलाने वाला है प्लस टू पेंसिल तो वाई रुपीज़ ये हो गया, और उनकी कॉस्ट है आपकी फाइव रुपीज़। ये आपके आर डी शर्मा के 3.6 का पहला ही क्वेश्चन है, बड़ा ही सिंपल सा क्वेश्चन है। यहाँ पे आपका क्वेश्चन प्रिपेयर हो गया है और रीड इट सॉल्व इट से हमने पढ़ते गए और बनाते गए। आखिरी लाइन क्या बोल रहा, find the cost of one pen and one pencil. आपने पहले ही वन पेन और वन कॉस्ट यहाँ पे मान चुके हैं, जैसे ही एक्स वाई निकल गया आपका आंसर निकल गया। अब यहाँ पे सामने वाले ने अगर आपको मेथड का नाम बोला है कि पर्टिकुलर इस मेथड से बनाओ तो आप ऑब्वियसली उसी से बनाएंगे, लेकिन नहीं बोला है तो आप कोई भी मेथड अप्लाई कर सकते हैं, ये चीज़ का ध्यान रखिएगा। तो क्वेश्चन एज यूजुअल स्टेटमेंट देख लीजिए, हमारे स्टैंडर्ड फॉर्म में जमा है कि नहीं जमा है, तो भैया A X plus B Y is equal to C जमा है। दूसरे को भी चेक कर लिए, वो भी ऑलरेडी जमा हुआ है। अब ढूंढना है कि छोटी सी इक्वेशन कौन सी है, तो मुझे ये लग रहा है, क्लियर। अब किस मेथड से बनाया जाए वो देख लेते हैं, एलिमिनेशन की सब्स्टिट्यूशन। तो यहाँ पे कोई हल्की फुल्की चीज़ें फ़िलहाल मैं भी अभी भी बोलूँगा नहीं दिख रही है, तो मैं इसको एलिमिनेशन से ही बना रहा हूँ। एलिमिनेशन आपको पता है, आपको एक वेरिएबल को एलिमिनेट करना है। फ़िलहाल हम x से ही शुरू कर रहे हैं, आप चाहे तो y से भी शुरू कर सकते हैं। तो इस इक्वेशन का जो कोफिशिएंट है उससे हम इस इक्वेशन को पूरा मल्टीप्लाई करेंगे और 5 जो है पहली इक्वेशन का, इससे हम सेकंड वाली इक्वेशन को पूरा का पूरा मल्टीप्लाई करेंगे। तो ये लाइन आप लिख के बताइए। Now equation 1 multiply by equation 1 किससे मल्टीप्लाई कर रहे हैं अपन, 3 से, and equation 2 multiply by आपका 5। देख लीजिए इक्वेशन 2 में x का कोफिशिएंट 3 है, तो 3 से मैं इस पूरे को मल्टीप्लाई कर दिया फर्स्ट को, और यहाँ पे 5 है तो 5 से इसको मैंने पूरा मल्टीप्लाई कर दिया। यही है आपका एलिमिनेशन मेथड। चलिए मल्टीप्लाई करते हैं, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन एक्स प्लस थ्री सिक्स ज़ा एटीन वाई, थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन। एक फ्रेश इक्वेशन, फिर नाम दे दीजिए थर्ड, इधर मल्टीप्लाई, तो ये तो एलिमिनेशन है तो दोनों सेम ही होंगे। फिर ये हो गया आपका फाइव टू ज़ा टेन, ये हो गया फाइव फाइव ज़ा twenty five. Equation number 4। Elimination, किसी एक वेरिएबल को हमको एलिमिनेट करना था। चलिए लाइन खींचा हमने, देखिए दोनों ही सेम साइन है तो ऑब्वियसली मुझे एलिमिनेट करना है तो साइन चेंज करना होगा, माइनस माइनस और ये माइनस। सेकंड इक्वेशन की पूरे वैल्यू की साइन चेंज होंगे। ये हो गया एलिमिनेट, यहाँ लिख दीजिए equation third subtract equation fourth, clear. तो टेन और ये अपना एटीन प्लस टेन आपको पता है eight y, twenty seven twenty five ये हो गया टू, वाई की वैल्यू आपकी आ गई is equal to two by eight which is one by four, clear. हम्म, चलिए आपकी y की वैल्यू निकल चुकी है। अब y is equal to one by four, इसको बॉक्स में बंद कर देते हैं। अब आपको निकालना है x, तो x भाई यहाँ पे देखिए फिर मैंने स्टार लगाया था, ये इक्वेशन काम पड़ गया। Put the value of value of y is equal to one by four in equation, in equation कौन सी ले रहे हैं अपन, सेकंड। ये छोटा लग रहा है, वैल्यू छोटी छोटी है तो उठा के रख देते हैं अपन। तो three x plus two y की value one by four is equal to five, two one ज़ा टू टू ज़ा, इतनी कैलकुलेशन तो आती है आपको। वन बाय टू वेरिएबल एक तरफ, नंबर एक तरफ, three x is equal to five, ये one by two transfer plus था तो उधर जाके माइनस फाइव के नीचे वन, क्रॉस मल्टीप्लाई मैं यूज़ कर रहा हूँ तो फाइव टू ज़ा टेन, टेन में से वन गया, हो गया नाइन बाय टू। आगे बढ़ते हैं, ये इंटू में है, नीचे आएगा डिवाइड, तो x की वैल्यू आ गई, यहाँ से मैं थ्री कैंसिल कर रहा हूँ, थ्री बाय टू, तो x क्या आया थ्री बाय टू और y क्या आया आपका वन बाय फोर। ये आपका आंसर। अब Word Problem में आपको आंसर जो है वो भी स्टेटमेंट में लिख के बताना पड़ेगा, उसके भी मार्क्स आपके रहते हैं आधे से एक नंबर। सो कॉस्ट ऑफ क्या लिया था हमने, x pen, cost of one pen rupees three by two and cost of one pencil rupees one by four. Clear. यहाँ पे आपका फाइनल आंसर होगा, आपको आंसर भी लिख देंगे तो और अच्छी बात है, इनफैक्ट लिखना ही है।
तो ये आज का एक कंप्लीट क्वेश्चन है, कहीं भी मैंने शॉर्टकट नहीं किया है। आराम से देखिए, हमेशा बोलता हूँ, और आराम से समझिए। मेरे उस स्टेटमेंट को पकड़ के रखिएगा, रीड इट सॉल्व इट। <clears throat> आपने देखा है मैंने यहाँ तक के क्वेश्चन को सॉल्व किया है, इक्वेशन बनाई है, उसके बाद ही मैंने आगे पढ़ना शुरू किया है। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन बनाऊंगा तो आपको धीरे-धीरे प्रैक्टिस होगी, एक बार ट्राई तो कीजिए। जब तक आप कुछ नया ट्राई नहीं करेंगे तो पता कैसे चलेगा कि वो अच्छा है या बुरा। इस चीज़ को आप भी मुझे कमेंट करके यस और नो में बताइए कि हाँ मेथड ठीक लगा, अच्छा लगा या एवरेज है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आप इसको नोट डाउन कीजिए अच्छी तरीके से। तो बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, ये भी आर डी शर्मा 3.6 के लास्ट क्लास का क्वेश्चन है ये, राइट। और आई थिंक ये क्वेश्चन अगर आपको रिमेंबर होगा तो ये लास्ट ईयर नाइन्थ का भी एक क्वेश्चन है जहाँ पे आपको इक्वेशन बनानी थी। अब इसी क्वेश्चन को अपन कंप्लीट बनाएंगे और इसके सारे आंसर भी निकालेंगे। तो क्वेश्चन मैं पढ़ता हूँ और ध्यान से सुनिए और कैसा बनाता हूँ। A lending library has a fixed charge for the first 3 days. ठीक है भैया, इसको मैं अंडरलाइन कर लेता हूँ। And an, an additional charge for each days, clear. और यहाँ पे मैंने लगाया है फुल स्टॉप, आपको दिख रहा होगा, राइट। तो यहाँ तक कि हमने क्वेश्चन को पढ़ा फुल स्टॉप से, तो हमको यहाँ पे क्या समझ में आ रहा है, देखिए क्लियर चीज़ बता रहा हूँ मैं आपको। Solve, right, let fix charge, ये दिख रहा है आपको फिक्स चार्ज और additional charge each day. Let fixed charge be x rupees and each day charge, days charge y rupees, clear. ये फुल स्टॉप आपको दिख रहा होगा, नहीं दिख रहा हो तो आप मेरी उंगली के पास गौर कर सकते हैं। यहाँ तक की कहानी ख़त्म, रीड इट सॉल्व इट। तो वहाँ से मुझे इतना समझ में आया कि दो चार्जेस के बारे में बात कर रहा है, वो मुझे नहीं पता है, तो मैंने मान लिया एक्स और वाई रुपीज़। अब कहानी बढ़ती है आगे। सरिता पेड 27, सरिता ने कितना पेड किया, 27। आगे बढ़ रहे हैं, for a book kept for a 7 days, 7 दिन के लिए उसने कितना पैसा दिया, 27। चलिए, और यहाँ पे है आपका कॉमा, राइट। तो यहाँ तक के फिर मैंने तो टोटल चार्ज तो मेरे को बता दिया है उसने 27, मैं इक्वल टू में 27 लगा देता हूँ, यहाँ लिख लेता हूँ अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन।
तो भैया lending library has fix charge for the first three days. Total कहानी हमारी कितने दिन की है यहाँ पे? सात दिन की। तो तीन दिन का जो चार्ज है यहाँ पे मैं लिख देता हूँ थ्री डेज, राइट। तो तीन दिन का चार्ज कितना हो गया? X rupees. And each days total बात कितने दिन की हो रही है? सेवन डेज की। तो तीन दिन का पेमेंट हो गया, ओके। प्लस ईच डे का चार्ज कितना है? वाई। तो रिमेनिंग कितना बचा? फोर डेज। तो फोर डेज़ के हिसाब से ईच डे चार्ज एक दिन का वाई रुपीज़, तो चार दिन का ये, तीन दिन का तो हम एक ही बार में पे कर रहे हैं। तो हो गया हमारा x plus four y is equal to twenty seven. Clear? फिर से बता देता हूँ, देखिए टोटल सरिता ने सात दिन के लिए बुक ली, तो तीन दिन तक तो हमें एक ही चार्ज देना है, ये हो गया। तीन दिन का मान लो पेमेंट हमने दे दिया, बचे कितने? सात दिन में से तीन दिन गए तो भाई चार दिन, चार दिन में से पर डे चार्ज कितना ले रहे हैं हम? वाई रुपीज़। एक दिन का वाई तो चार दिन का फोर वाई, टोटल मिला के x plus four y is equal to मैंने कितना पेमेंट कर दिया? ट्वेंटी सेवन। ये हो गई सर आपकी इक्वेशन नंबर फर्स्ट। फिर देखिएगा मैंने यहीं तक पढ़ा है क्वेश्चन, वहीं तक सॉल्व किया है। अब आगे बढ़ते हैं। वाइल सूजी, एक दूसरी लड़की, उसने टोटल कितने पेमेंट किया? ट्वेंटी वन। चलिए भी है ये ट्वेंटी वन, आप बाद में भी लिख सकते हैं लेकिन मैंने लिख दिया। फॉर फाइव डेज, तो फिर से यहाँ पे थ्री डेज़ का लिखा हुआ है तो तीन दिन का हो गया एक्स रुपीज़। तो पाँच दिन में तीन दिन का पेमेंट हो गया है तो बचा कितना? दो दिन का, तो ये हो गया two y is equal to twenty one. तो बच्चों आपके सामने है equation first, x plus four y is equal to twenty seven और x plus two y is equal to twenty one. दोनों इक्वेशन आपकी प्रिपेयर हो चुकी है, लीनियर इक्वेशन के स्टैंडर्ड फॉर्म में है। ये बार बार मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि अभी जो नेक्स्ट अपन Word Problem करेंगे नेक्स्ट एक्सरसाइज के बारे में, तो वहाँ पे ये सब चीज़ें आपको नीचे भी मिलेगी और ये भी हमने सीख चुका है। तो फिलहाल ये क्वेश्चन आपका प्रिपेयर है, जो मेथड लगाना है लगाइए इक्वेशन को देखते हुए। जैसे मुझे यहाँ पे सीधा-सीधा एलिमिनेशन मेथड दिख रहा है, ये दोनों x जो है वो आपके कैंसिल हो रहे हैं, तो आप यहीं से इसको कैंसिल कर सकते हैं, तो आपका डायरेक्ट y की वैल्यू आ जाएगी एलिमिनेशन के हिसाब से। तो equation one subtract from equation two, ये मैंने लाइन खींचा, ये माइनस, ये माइनस, ये minus, x x cancel, four में से टू गया, टू वाई, ट्वेंटी सेवन में से ट्वेंटी वन गया, तो सीधी सी बात है six y is equal to, यहीं से मैं कैंसिल कर रहा हूँ तो ये आ गया थ्री। तो y आपका आ गया सब्सिक्वेंट चार्ज जो आप ईच डे का लेते थे, ये रुपीज़ Y की वैल्यू हटा के किसी में भी पुटअप कर दीजिए, तो मैं इक्वेशन टू में रख देता हूँ। Put the value y is equal to कितना आया भैया, three in equation second, x plus two y, x plus two y की value three is equal to twenty one, x is equal to ये हुआ सिक्स, ट्वेंटी वन में से सिक्स गया, इधर से एक और उधर से पाँच, तो ये बचा आपका पंद्रह। लास्ट में शो कर दीजिए भैया फिक्स चार्ज, फिक्स चार्ज ये आ गया आपका rupees fifteen and each day charge, day charge कितना आ गया आपका रुपीज़ थ्री। ये मेंशन करना ना भूलें। देखिए दो क्वेश्चन मैंने आपको बढ़िया से बताया है, फिर से ध्यान से देखिए, ध्यान से समझिए। क्वेश्चन में कुछ नहीं लिखा है, क्वेश्चन आपके सामने है, बुक से और अच्छे से देख लीजिएगा। और ये है आपका सोल्यूशन, क्लियर। हम्म, अब हम थोड़े से अच्छे क्वेश्चन और देखते हैं, फिर ये Word Problem का इंट्रोडक्शन क्लास है, इसके बाद हम वीडियो एंड करेंगे। और नेक्स्ट जब वीडियो आएगी तो मैं उसका सेकंड पार्ट करके आपको Word Problem मेंशन कर दूंगा थंबनेल में, तो आप समझ जाइएगा कि हाँ अब आगे जो एक्सरसाइज है उसमें सर इतनी डिटेल में आपको नहीं बताएंगे, सीधा मैं क्वेश्चन आपको सॉल्व करूंगा, इक्वेशन बना के आपको दे दूंगा। इक्वेशन बनाने के बाद आप उसमें मेथड खुद ब खुद लगाएंगे। लेकिन ये वीडियो देखने के बाद आप Word Problem की प्रैक्टिस करेंगे, रीड इट, सॉल्व इट और मैथ्स के ग्रामर को यूज़ करते हुए। पूरा क्वेश्चन नहीं पढ़ना है, ऐसा कोशिश कीजिए, ट्राई कीजिए कि फुल स्टॉप एंड और तक के आप जो है क्वेश्चन का इक्वेशन जो है वो प्रिपेयर कर लें। पूरे क्वेश्चन पढ़ने की आपकी अभी तक के हैबिट है, मुझे पता है, थोड़ा सा टाइम लग सकता है, लेकिन एक बार ट्राई कीजिए। कुछ पाँच दस पंद्रह बीस क्वेश्चन आप बनाएंगे तो आप तुरंत यूज टू हो भी जाएंगे। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आप क्वेश्चन नोट कीजिए। तो बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन में हम जंप करते हैं, सेम एक्सरसाइज उसी का ही क्वेश्चन है, आप बुक से आर डी शर्मा से देख सकते हैं। क्या कहता है question, one says give me hundred friend. Okay, अगर एक ने कहा दूसरे से कि भाई आप मुझे अगर हंड्रेड देते हो, ठीक, तो मैं I shall then become twice as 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 rich as you, तो मैं आपसे दुगना अमीर हो जाऊंगा। देखते हैं, यहाँ पे आ गया फुल स्टॉप, ये दिख रहा होगा आपको, ये एक statement, read it solve it. Solve करते हैं क्वेश्चन।
क्लियर? तो हम ये मान लेते हैं कि एक के पास, मैं इसको मान लेता हूँ ए, राइट, लेट <clears throat> इसके पास एक्स है और बी सेकंड वाले को मान लेते हैं, इसके पास है वाई। क्लियर? तो ज़रा ध्यान से पढ़िए, वन सेज पहला वाला दूसरे वाले से ही ऑब्वियसली बोलेगा अगर आप मुझे सौ देते हैं तो। यहाँ इसके पास जितने भी हैं उसमें हंड्रेड में इंक्रीमेंट होगा। क्लियर? आगे तो ये जो है y में हंड्रेड की कमी भी तो होगी, क्योंकि ये हंड्रेड इधर आया है तो इसके पास जो भी फिक्स क्वांटिटी है उस क्वांटिटी में हंड्रेड बढ़ेगा, तो y के हंड्रेड में क्या होगा, कमी भी होगा। दोनों चीज़ें, ऐसा नहीं कि आपने सिर्फ यहाँ प्लस कर दिया और y को छोड़ दिया, नहीं, ऐसा नहीं करना है। आगे बढ़ते हैं, I shall then become twice. ध्यान से समझिएगा इस लाइन को, ये जो है ये दुगना हो गया है, ट्वाइस हो गया है। इसके पर ये एक क्वांटिटी, ये एक क्वांटिटी, मैंने बीच में इक्वल जरूर लगाया है लेकिन वहाँ इक्वल नहीं, ये टू टाइम्स है, तो इस ये ऑलरेडी टू टाइम्स है क्योंकि सौ आने के बाद ये इससे डबल हुआ है, क्वेश्चन की डिमांड यही है, तो ये दुगना हो गया है। अब इन दोनों को इक्वल करना है तो ऑब्वियसली इस पार्ट को क्या करना पड़ेगा, टू टाइम्स, यहाँ पे लिख देते हैं अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। फिर से ए ने बी से बोला, ऐसा मानते हैं अपन, ए ने बी से वन से आप वन और सेकंड ऐसा करके आप मेंशन कर दिएगा। तो मैं ये बता रहा हूँ, ए ने बताया, बी को बोला कि आप मुझे हंड्रेड दीजिए, एक्स के पास कितना है, सॉरी ए के पास कितना है एक्स, तो उसके एक्स में हंड्रेड ऐड हो गया। भैया बाय डिफ़ॉल्ट वाई में सौ कम भी तो हुआ है। अब इसकी क्वांटिटी और इसकी क्वांटिटी, इन दोनों को हमको कंपेयर करना है, तो उसने बता दिया है ये जो है ये ऑलरेडी टू टाइम्स हो चुका है, मीन्स ये क्या है, कम है। तो इन दोनों की ही बातों को तो कंपेयर किया जा रहा है, जिसको हम इक्वल टू में रखेंगे। तो ये जो है ऑलरेडी टू टाइम्स है, तो हम इसको क्या कर लेंगे, तब यहाँ पे आप क्या यूज़ करोगे, इक्वल टू। रिपीट कर रहा हूँ, क्वेश्चन अपने स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं है, इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में बनाइए, वेरिएबल एक तरफ और कोफिशिएंट एक तरफ। तो ये हो गया x, इस हंड्रेड को भेज देता हूँ मैं इधर, और यहाँ ध्यान दीजिए ये है टू एक्स और ये माइनस टू हंड्रेड, तो टू वाई आ गया इस तरफ, तो टू वाई जो है इधर आके हो गया टू वाई, हंड्रेड उधर गया, ये है माइनस हंड्रेड तो ऑलरेडी है, ये उधर गया तो ये हो गया आपका हंड्रेड, तो टोटल हो गया आपका माइनस two hundred. ये आपकी इक्वेशन प्रिपेयर। यहाँ तक के कोई डाउट? हम्म, आप स्टेटमेंट में ये लाइन भी लिख सकते हैं, मैं फटाफट बताना चाह रहा हूँ इसलिए। A says to B again. अब अदर रिप्लाई, अब बी ने रिप्लाई किया, ठीक है भैया मैं तो तुमको सौ दे रहा हूँ नहीं दे रहा हूँ बात बात की बात है, आप मेरी बात सुनो, ये मैं अपनी तरफ से ऐड कर रहा हूँ। If you give me ten, B ने ए से बोला, तो बी का अपन यहाँ पे लिख लेते हैं, बी क्या है वाई। आप मुझे सौ देने लेने की बात मत करो, आप मुझे सिर्फ दस ही दे दो, तो वाई के पास दस बढ़ा, तो ऑब्वियसली एक्स के पास दस कम हुआ। If you give me a ten, ये हो गया। फिर आगे I shall be six times, तो बी जो है जिसके पास वाई क्वांटिटी है, मैं दुगना नहीं भैया, मैं तो सिक्स टाइम्स हो जाऊंगा। तो फिर ये सिक्स टाइम्स हो चुका है, इसको इक्वल करना है, तो एक्स को मुझे क्या करना पड़ेगा, सिक्स टाइम्स करना पड़ेगा। सेम इक्वेशन अपने स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं है, सॉल्व कीजिए और A X plus B Y is equal to C के फॉर्म में अरेंज कीजिए। तो एक काम करते हैं हमेशा की तरह, देखिए एक्स को हमेशा सामने रखना है, तो ये सिक्स एक्स वो अपनी ही जगह है, ये मैं मल्टीप्लाई कर दिया, ये हो गया आपका six x minus six sixty, Y उधर गया, ठीक है, तो उधर जाके हो गया वाई, ये सिक्सटी इधर आया, टेन अपनी जगह है, टेन सिक्सटी इधर आया, तो ये हो गया प्लस सिक्सटी। एक बार आप खुद भी चेक कर लीजिए, ये सिक्स एक्स अपनी जगह, वाई उधर गया, ये हो गया माइनस टेन जो था यहाँ से सिक्स से मल्टीप्लाई हुआ, सिक्सटी इधर आया तो माइनस का हो गया प्लस, और ये टेन अपनी जगह पे था तो ये हो गया क्लियर। तो दोनों मिलके हो गए भाई सेवेंटी। तो ये हो गई आपकी इक्वेशन नंबर सेकंड। क्वेश्चन आपके सामने है, सोल्यूशन तैयार है, सामने वाला बोल रहा है tell me what is the amount of their respective capital. X Y solve कीजिए और आप उसको बता दीजिए। मेथड कुछ भी लगा सकते हैं। ये भी क्वेश्चन सिंपल है, देखिए x minus two y is equal to two hundred और six x minus y is equal to seventy. आराम से क्वेश्चन पढ़ के इक्वेशन बनाना पहले ज़रूरी है, बिना उसके आप सवाल नहीं बनाएंगे। तो ये हुआ एक Word Problem का एक हल्का फुल्का इंट्रोडक्शन क्लास, जिसमें से आप पूरे सार में आप मेरे अकॉर्डिंग आप बोल सकते हैं।
आपको एक वर्ड ध्यान रखना है और थोड़ा सा मैथ्स और इंग्लिश की ग्रामर को मैच करना है। तो लैंग्वेज मैथ्स की ये जो शक्ल दिख रही है, देखिए अगर आप इसको देखेंगे यहाँ से लेके यहाँ तक, तो ये क्या है, ये जो चार लाइन आपकी लिखी हुई है वो वही तो है। ये सिर्फ फ़र्क क्या है, यहाँ पे आपको plus minus equal to bracket X Y number ये दिख रहे हैं, लेकिन अगर इसको देखा जाए, ट्रांसलेट किया जाए इंग्लिश की लैंग्वेज में, तो वो है क्या, वो यही तो क्वेश्चन है। तो बस ये ध्यान रखिए, read it, solve it, is am are, full stop, comma, इन सब का मैथ्स की लैंग्वेज में प्रॉपर तरीके से यूज़ करना सीखिए, कुछ क्वेश्चन प्रैक्टिस कीजिए। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको फिर से कुछ और अच्छे हैवी क्वेश्चन आर डी शर्मा से ही लूँगा, वो क्वेश्चन आपके एन सी ई आर टी से भी कवर हो जाएंगे। इसकी प्रैक्टिस कीजिए, कम से कम 25, 30, 40 क्वेश्चन। Word Problem के लिए बिल्कुल बोलूँगा, एलिमिनेशन सब्स्टिट्यूशन के लिए मैंने 25-30 बोला था, लेकिन इसमें मैं 10-15 क्वेश्चन एक्स्ट्रा बढ़ाऊंगा, क्योंकि ये जो लैंग्वेज है तो नई लैंग्वेज ऑब्वियसली सीखने में टाइम लगता है। तो प्लीज़ क्वेश्चन ध्यान से बनाइए, समझिए क्या कहना चाह रहा है, तो आपका समय बचेगा। आप जो बार-बार क्वेश्चन पढ़ते हैं वो पढ़ने का टाइम आपका सवाल बनाने में यूज़ होगा। तो फाइनली अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों से, अपने कलीग से शेयर कीजिए, मेरे इस चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और बने रहिए मेरे इस चैनल में। Thank you very much.